आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, so the question is demerit of lecture method in science is, ठीक है, science में लेक्चर मेथड की क्या डिमेरिट्स हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं, ये आपको बताना है और इसके लिए आपको चार ऑप्शंस दे रखे हैं। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि लेक्चर मेथड होता क्या है। अगर मैं लेक्चर मेथड की बात कर रही हूँ तो लेक्चर मेथड जो है वो Teaching का एक ओल्डेस्ट मेथड है, ठीक है, सबसे पुराना मेथड है Teaching का। और इस मेथड में क्या होता है, टीचर जो होता है वो ही क्या होता है, सेंटर्ड होता है। ये जो मेथड है वो टीचर सेंटर्ड मेथड होता है। इसमें क्या करता है, टीचर जो होता है वो प्लान बनाता है, लेसन प्लान बनाता है और उस लेसन प्लान के अकॉर्डिंग क्लासरूम में स्टूडेंट्स को क्या करता है, इंफॉर्मेशन पास करता है, ठीक है। बेसिकली इसमें क्या होता है, एक्सप्लेन करता है किसी भी टॉपिक को स्टूडेंट्स को, explain sorry explain of topic to student. समझ गए आप लोग, टॉपिक टू स्टूडेंट्स। अब देखिए, इस आप पूरे प्रोसेस में आप समझ रहे हैं कि लेक्चर मेथड में ये टीचर सेंटर्ड है। टीचर क्या है, लेसन प्लान बनाता है, टीचर ही Teaching मेथड डिसाइड करता है और टीचर ही जो होता है वो एक्सप्लेन कर रहा है। इसमें प्यूपल का जो है, जो स्टूडेंट्स हैं, उनका योगदान बहुत कम है, ठीक है, किसी तरह का कोई योगदान नहीं है। तो पहली चीज अगर मैं इसमें लिखना चाहूँ तो मैं क्या लिख सकती हूँ, प्यूपल्स के लिए या स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही कम स्कोप है इसमें, ठीक है, लिटिल स्कोप फॉर स्टूडेंट, ठीक है, क्योंकि स्टूडेंट्स इसमें अपनी प्रॉब्लम्स नहीं पूछ पा रहे हैं। इसमें क्या है, टीचर ने अपना लेसन प्लान बना लिया, उसके अकॉर्डिंग वो एक्सप्लेन करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है, वो इंटरेक्ट नहीं कर रहा है स्टूडेंट्स के साथ, वो स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम को नहीं समझ रहा है, ठीक है। तो बेसिकली इसमें क्या हो गया, इंडिविजुअल डिफरेंस। आपको पता है कि जो भी स्टूडेंट्स होते हैं उनके इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, कोई स्टूडेंट स्लो लर्नर है, कोई फास्ट लर्नर है, तो इंडिविजुअल डिफरेंस जो होता है उनको हम इग्नोर कर देते हैं इसमें, मतलब इंडिविजुअल डिफरेंसेस डिफरेंसेस इग्नोर्ड, ठीक है। किसी हो सकता है कि जो टीचर पढ़ा रहा है वो किसी को समझ में आ रहा है, किसी को समझ में नहीं आ रहा है, जिसको समझ में नहीं पा आ रहा है वो कम्युनिकेशन नहीं कर पा रहा टीचर से, टीचर उसकी प्रॉब्लम को नहीं समझ पा रहा है और उसे बता नहीं पा रहा है। तो बेसिकली ये जो है वो लर्निंग बाय डूइंग के प्रिंसिपल के अगेंस्ट है, ठीक है, against of learning by doing. अब लर्निंग बाय डूइंग में हम क्या करते थे, स्टूडेंट्स को कोई भी काम दे देते थे, स्टूडेंट ही वो पूरा लेसन प्लान बनाता था, ऑब्जर्व करता था, एनालाइज करता था और रिजल्ट निकालता था, ठीक है। खुद करके खुद सीखने वाला जो कॉन्सेप्ट है वो Teaching मेथड में खत्म हो जाता है। और बेसिकली अगर हम science की बात कर रहे हैं तो science का जो मेन मकसद होता है वो होता है लर्निंग बाय डूइंग। बच्चों को खुद करके सीखना होता है, बच्चे खुद एक्सपेरिमेंट करते हैं, खुद ही सीखते हैं, खुद ही ऑब्जर्वेशन करते हैं, खुद ही एनालाइज करते हैं और खुद ही रिजल्ट निकालते हैं। science का basic चीज़ यही होती है कि उनको एक्सपेरिमेंट्स करने होते हैं और ये उसी के अगेंस्ट है, ठीक है। तो एक तो ये इसमें की Demerit हो गई। इसके अलावा अगर मैं बात करूं।
एक तरह से ये स्पून फीडिंग हो जाती है कि स्टूडेंट्स क्लास में बैठे हुए हैं, उन्हें इंटरेस्ट आ रहा है, इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, समझ में आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है। बेसिकली हम क्या कर रहे हैं इसमें उनको स्पून फीड करा रहे हैं, ठीक है, स्पून फीडिंग हो जाती है। तीसरा, लेक्चर की जो स्पीड होती है बहुत ज़्यादा फास्ट होती है, इस वजह से उनको उसको नॉलेज गेन करने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, क्योंकि सारे स्टूडेंट्स जो होते हैं वो सेम आईक्यू लेवल के, सेम एबिलिटी के, सेम कैपेबिलिटी के नहीं होते। सब में इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, जिसकी बात मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ यहाँ पर इंडिविजुअल डिफरेंसेस की, ठीक है। सबकी कैपेबिलिटी अलग अलग है, एबिलिटी जो है वो अलग अलग है, कैपेबिलिटी जो है वो अलग अलग है, लर्निंग कैपेबिलिटी, ठीक है, वो अलग अलग है, लर्निंग पावर जो है वो सबकी अलग अलग है, ठीक है, कोई कैसे समझ रहा है, कोई कितना समझ पा रहा है, वो अलग अलग होती है। तो इन चीज़ों को इग्नोर कर दिया जाता है, ठीक है। तो एक ही हो जाएगा। दूसरा, ये लेक्चर जो होता है स्टूडेंट्स के लिए बोरिंग हो सकता है, ठीक है, और मोनोटोनस तो होता ही है, क्योंकि सिर्फ जो भी कर रहा है वो टीचर ही कर रहा है। अब हम हमारे ऑप्शंस देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है इट इज इकोनॉमिकल, तो ये ऑप्शन तो बिल्कुल गलत है, इकोनॉमिकल तो नहीं होता है। Second is it makes the teachers work simple, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसमें जो भी है टीचर सेंटर्ड है, तो टीचर को ही सबसे ज्यादा करना है, टीचर को लेसन प्लान बनाना है, टीचर को टीचिंग मेथड प्लान करना है, उसको अपने पोजीशन चेंज करके, फेशियल एक्सप्रेशन चेंज करके उनको एक्सप्लेन करना है, तो ये भी गलत हो जाएगा। Third one is it ignore individual differences, जैसा कि मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया था, इसमें स्टूडेंट्स के लिए बहुत कम स्कोप होता है, उनके इंडिविजुअल डिफरेंसेस को इग्नोर किया जाता है, उसमें उनको कम्युनिकेशन का मौका नहीं मिलता है, ठीक है, तो ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। And the last one it is is very effective, तो ये ऑप्शन भी गलत है, साइंस के लिए ये इफेक्टिव मेथड नहीं है। Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।